नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज के इस वीडियो में हम मई 2022 में जो आपके ntpc cbt 2 का एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए पुनः 100 प्रश्नों को यहां पर रिवाइज करने वाले हैं। तो इससे पहले पार्ट वन में 100 प्रश्नों को हमने रिवाइज किया था। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आई बटन पर आपको लिंक मिलेगी, वहां से आप उस वीडियो को देख सकते हैं। आप सभी को ये पता होगा कि ntpc cbt 2 में टोटल आपके 50 जीके के प्रश्न आते हैं, तो इसीलिए बहुत ही अच्छे से इस सेक्शन की तैयारी आप लोग करिएगा। वीडियो की हम लोग शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि 24 तारीख को दिन में 12 बजे Unacademy के ऊपर एक बहुत ही बड़ा टेस्ट होने वाला है। तो ये जो आपका टेस्ट है इसमें आपको टोटल 60 प्रश्न मिलेंगे जिन्हें आपको 60 मिनट के अंदर हल करना होगा। अगर आपकी रैंक यहाँ पर टॉप पे आती है तो Unacademy की तरफ से आप डेल का लैपटॉप, सैमसंग का मोबाइल, फिटबिट की वॉच या फिर अमेजन का वाउचर वगैरह जीत सकते हैं। और इसके अलावा Unacademy के कोर्सेज पर भी आपको भारी discount इसमें दिया जाएगा। तो नीचे आपको पिन कमेंट में एक लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके इस टेस्ट में आप लोग एनरोल कर सकते हैं और 24 तारीख को टेस्ट में शामिल होके आप ये सारे प्राइज यहाँ से जीत सकते हैं। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, तो अगर आपके कोई डाउट होते हैं, कोई भी सवाल होता है तो सिंपली आप इस नंबर पर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपको Unacademy का कोई कोर्स लेना है, उसके ऊपर भी आपको मैक्सिमम discount चाहिए तो भी आप इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी मेरी लाइव क्लास Unacademy के ऊपर हो ही रही है, इसमें भी आप लोग शामिल हो सकते हैं और डेली जीके के प्रश्नों का यहाँ पर लाइव टेस्ट दे सकते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक है जो कि दिल्ली में स्थित नहीं है? तो सिंपल सा प्रश्न है, हुमायूं का मकबरा आपको दिल्ली में ही मिलेगा, अलाई दरवाजा भी दिल्ली में है, इंडिया गेट भी दिल्ली में है। लेकिन अगर हम बुलंद दरवाजे की बात करें जिसका निर्माण सम्राट अकबर ने करवाया था, ये आपको मिलेगा आगरा के फतेहपुर सीकरी में। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? प्रार्थना समाज की अगर हम लोग बात करते हैं तो आत्माराम पांडुरंग, क्या नाम है? आत्माराम पांडुरंग, ये हमारे प्रार्थना समाज के संस्थापक थे। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे 31 मार्च अठारह सौ सड़सठ को मुंबई में इनके द्वारा प्रार्थना समाज की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है कि किस सिख धर्म के गुरु ने खालसा पंथ की स्थापना की थी? तो ध्यान रखेंगे हमारे सिख धर्म के 10वें और आखिरी नंबर के जो गुरु थे जिनका नाम श्री गुरु गोविंद सिंह जी हैं, इन्हीं के द्वारा खालसा पंथ की स्थापना की गई थी। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। तो आपको ये ध्यान रखना है कि खालसा पंथ की स्थापना 30 मार्च 1699 को अमृतसर में गुरु गोविंद सिंह जी के द्वारा की गई थी।
अगला प्रश्न है कि पानीपत का जो दूसरा युद्ध है अकबर और हेमू के बीच कौन से वर्ष में लड़ा गया था? तो ये जो सेकंड वार है ये लड़ा गया था आपके 1556 में। कब लड़ा गया था? 1556 में सम्राट अकबर और हेमू के बीच में ये लड़ा गया था। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, ये नारा किसके द्वारा दिया गया है? तो ये बहुत ही ज़्यादा फेमस नारा है और इसे दिया है हमारे बाल गंगाधर तिलक ने। किसने? बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा दिया गया ये नारा है, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा डीआरडीओ के द्वारा विकसित एक मल्टी बैरल रॉकेट सिस्टम है? तो ये जो मल्टी बैरल रॉकेट सिस्टम है इसका नाम है आपके पिनाका। क्या नाम है? पिनाका इस मल्टी बैरल रॉकेट सिस्टम का नाम है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी विषाणु से होती है? तो ऐसे प्रश्न तो आपको लगभग हर एग्जाम में मिल जाएंगे जहां पर आपको चूज करना होता है। और अगर हम लोग वायरस से होने वाली बीमारी की बात करें तो इसका नाम है चेचक, या इसे हम लोग स्मॉल पॉक्स, गांव वगैरह में हम लोग छोटी माता या बड़ी माता भी कहते हैं, तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अब यहाँ पर मैंने आपके विषाणु, जीवाणु, प्रोटोजोआ और फंगस से होने वाली बीमारियों के नाम लिख दिए हैं, इसका आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर के रिवाइज कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि इसरो ने किस वर्ष में मार्स ऑर्बिटर मिशन की शुरुआत की थी? तो मार्स ऑर्बिटर मिशन, जिसे हम लोग मंगलयान मिशन भी कहते हैं, भारत दुनिया का पहला देश है जिसने अपने पहले प्रयास में इस मिशन को सक्सेस किया था और ये लॉन्च हुआ था 2013 में। जरूर ध्यान रखिएगा, 5 नवंबर 2013 को इसे लॉन्च किया गया था और इसमें रॉकेट का यूज हुआ था P S L V X L C twenty five, तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सेरीकल्चर शब्द जो है वो किससे संबंधित है? तो बहुत ही सिंपल सा है, सेरीकल्चर की अगर हम लोग बात करें तो ये आपके रेशम की खेती से संबंधित है। किससे है? रेशम की खेती, ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। वहीं पर अगर हम लोग पक्षी पालन की बात करें तो ये आपके एवीकल्चर से जुड़ा हुआ है। मछली पालन की बात करें तो ये पिसीकल्चर से जुड़ा हुआ है। मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर कहते हैं और रेशम की खेती को सेरीकल्चर कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश बिम्स्टेक का सदस्य नहीं है? तो पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि बिम्स्टेक के टोटल जो मेंबर हैं इनकी संख्या है 7 और इन सदस्य देशों में मालदीव आपका शामिल नहीं है, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। तो देख सकते हैं बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका और थाईलैंड, ये आपके वो देश हैं जो कि बिम्स्टेक के मेंबर हैं और इसका हेडक्वार्टर आपको ढाका में देखने को मिलेगा।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस माध्यम में से ध्वनि नहीं जा सकती है? तो ध्वनि की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसके लिए मीडियम की ज़रूरत होती है। निर्वात में ये यात्रा बिल्कुल नहीं करेगी। सॉलिड में इसकी स्पीड सबसे ज़्यादा तेज होती है। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2019 के लिए पचपनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? तो ये तो आप सभी को पता ही होगा। मलयालम भाषा के हमारे राइटर थे जिनका नाम अक्कीतम अच्युतन नंबूदरी साहब है। ये आपके यहाँ पर सम्मानित हुए थे, तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अभी आपका छप्पनवां और सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार भी दिया गया है, तो अगर आपको उनके विजेताओं के नाम पता है तो नीचे कमेंट में लिखिएगा। अगला प्रश्न है कि यशोविग्रह, महीचंद्र और चंद्रदेव डैश डैश राजवंश के पहले तीन शासक थे। तो काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। ये जो तीनों राजा हैं ये हमारे गहड़वाल वंश के शासक थे। किसके थे? गहड़वाल वंश के ये शासक थे, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। गहड़वाल वंश की अगर हम लोग बात करें तो एक हज़ार नवासी में इसकी स्थापना हुई थी, ग्यारह सौ सत्तानवे तक इसका शासन था। राजधानी इनकी वाराणसी और कान्यकुब्ज यानी कि कन्नौज में थी, तो बी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा है जो कि श्रीनगर और लेह को जोड़ता है? तो अगर हम लोग दर्रे की बात करें, इसका नाम है जोजिला। क्या नाम है? जोजिला इस दर्रे का नाम है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि उबंटू क्या है? उबंटू की अगर हम लोग बात करें तो यह एक हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है। क्या है? उबंटू एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है सुकन्या समृद्धि योजना क्या है? तो सुकन्या समृद्धि योजनाओं की बात, योजना की अगर हम बात करें तो बालिकाओं के लिए यह एक लघु जमा योजना है। किसके लिए? बच्चियों के लिए यह एक लघु जमा योजना है। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। तो हमारे जो पीएम हैं मोदी साहब, उनके द्वारा हरियाणा के पानीपत में 22 जनवरी 2015 को इसे शुरू किया गया था। अगला प्रश्न है कि किसी पदार्थ की मात्रा को मापने के लिए निम्नलिखित में से किस इकाई का यूज किया जाता है? तो पदार्थ की मात्रा को मापने के लिए इकाई का जिस हम यूज करते हैं उसका नाम है मोल। क्या नाम है? मोल इस इकाई का नाम है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो ये प्रश्न बहुत पूछा जाता है, जरूर ध्यान रखिएगा। इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा द हेग में, जो कि नीदरलैंड का एक शहर है। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। आपको ये भी ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो जज होते हैं उनका टर्म पीरियड 9 सालों का होता है और इसमें आपके 15 जज होते हैं। आईसीजे की बात करें तो ये आपके यूनाइटेड नेशन के 6 प्रमुख अंगों में से एक है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि विश्व पर्यावरण दिवस 2020 के लिए संयुक्त राष्ट्र के द्वारा घोषित थीम क्या था? तो पर्यावरण दिवस तो आपके सीबीटी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। 2020 का विषय था जैव विविधता यानी कि बायोडायवर्सिटी। आपको ये भी ध्यान रखना है कि 2020 में जो होस्ट नेशन है वो आपका कोलंबिया था। 2021 की बात करें तो इसका विषय इकोसिस्टम रिस्टोरेशन है और मेजबान देश रहा था नल्ला पाकिस्तान, तो ये जरूर ध्यान रखेंगे, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि भारत के किन दो शहरों के बीच पहली सेमी हाई स्पीड ट्रेन जिसका नाम वंदे भारत एक्सप्रेस है ये आपकी चलती है? तो वंदे भारत की बात करें ये आपकी चलती है नई दिल्ली से वाराणसी के बीच। किसके बीच में? नई दिल्ली से वाराणसी के बीच चलती है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत की संसद द्वारा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया था? तो ऐसे प्रश्न भी बहुत आते हैं एनटीपीसी में, ध्यान रखिएगा। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम की बात करें तो ये 1986 में पारित हुआ था, यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। वहीं पर अगर हम लोग वन्य जीव संरक्षण अधिनियम की बात करें तो 1972 में, वन संरक्षण अधिनियम 1980 में, जल प्रदूषण नियंत्रण और रोकथाम अधिनियम 1974 में और वायु प्रदूषण नियंत्रण और रोकथाम अधिनियम ये 1981 में पारित हुआ था। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर व इंटरनेट के डोमेन में यूआरएल का पूरा नाम क्या है? तो यूआरएल की बात करें, इसका पूरा नाम होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। क्या नाम है? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर इसका नाम है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 1 अप्रैल 2019 से किन दो बैंकों का बैंक ऑफ बड़ौदा में विलय कर दिया गया? तो ये प्रश्न भी बहुत आया था एनटीपीसी में। विजया बैंक और देना बैंक दो हमारे ऐसे बैंक हैं जिनका विलय किया गया था। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। इसके अलावा यहाँ पर आपके कई सारे अन्य बैंक दिए गए हैं जिनका 2020-21 में विलय हुआ है, तो इसे भी आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य है जो कि पूर्वोत्तर भारत के सेवन सिस्टर्स राज्यों का सदस्य नहीं है? तो ये हमारा राज्य हो जाएगा सिक्किम। सिक्किम की बात करें तो ये सेवन सिस्टर्स का हिस्सा नहीं है, ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। तो ये देख सकते हैं अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, ये हमारे सेवन सिस्टर्स के पार्ट हैं, तो ए ऑप्शन करेक्ट होगा।
अगला प्रश्न छोटे बच्चों वाला कि कंप्यूटर के किस भाग को उसका मस्तिष्क कहा जाता है? तो कंप्यूटर का ब्रेन होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। क्या नाम है? सीपीयू इसका नाम है, तो डी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि सबरीमाला मंदिर कहाँ पर स्थित है? सबरीमाला मंदिर ये आपको केरल में देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर भगवान अयप्पन की पूजा की जाती है। ध्यान रखिएगा, सबरीमाला मंदिर एक आपका ऐसा मंदिर है जिसमें महिलाओं का प्रवेश वर्जित है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि गोबी मरुस्थल निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में स्थित है? तो गोबी डेजर्ट की अगर हम बात करें तो ये आपको एशिया महाद्वीप में मिलेगा। ऑप्शन यहाँ पर हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। अगर आपसे देश पूछा जाए तो आपको ध्यान रखना है मंगोलिया और चाइना, ये दो हमारे ऐसे देश हैं जिसमें गोबी डेजर्ट का विस्तार है, तो सी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि राज तरंगिणी नाम की जो पुस्तक है इसके राइटर कौन है? तो ये जो हमारी पुस्तक है इसमें कश्मीर का इतिहास आपको जानने को मिलेगा और इसको लिखा है हमारे कल्हड़ साहब ने। किसने लिखा है? कल्हड़ ने। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति थे? तो भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति की अगर हम लोग बात करें तो नाम इनका है नीलम संजीवन रेड्डी। क्या नाम है? नीलम संजीवन रेड्डी इनका नाम है। सबसे कम उम्र के पीएम का नाम पूछा जाए तो उनका नाम था राजीव गांधी। क्या नाम था? राजीव गांधी सबसे कम उम्र के पीएम थे। तो ध्यान रखिएगा, नीलम संजीवन रेड्डी आपके चौंसठ साल की एज में भारत के छठे नंबर के राष्ट्रपति बने थे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य नहीं है? तो अस्थायी सदस्य की अगर हम लोग बात करें तो पांच हैं। अमेरिका हो गया, यूके है, फ्रांस है, रसिया है और है चाइना। तो जापान इसका मेंबर बिल्कुल नहीं है। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, किस भारतीय राज्य में सबसे लंबा भू, मुख्य भूमि सागर तट है? मतलब किसका सबसे लंबा कोस्ट एरिया है? तो ये भी आसान सा ही प्रश्न है, ये आपका गुजरात राज्य है। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि महात्मा गांधी ने साबरमती से लेकर डांडी तक का जो प्रसिद्ध नमक मार्च शुरू किया था, तो डांडी आपको गुजरात के किस जिले में देखने को मिलेगा? ध्यान रखिएगा, 12 मार्च को ये आपका नमक मार्च शुरू हुआ था, 6 अप्रैल को जाकर के ये समाप्त होता है। और डांडी नाम का जो स्थान है ये नवसारी जिले में मिलेगा। किसमें? नवसारी में है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सहजीवी संबंध को दर्शाता है? सहजीवी का मतलब होता है सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, यानी कि दो आपके ऐसे जीव या जंतु होते हैं जो एक दूसरे की जरूरतों को पूरा करते हैं। तो इसका नाम हो जाएगा काई। क्या नाम है? काई इसका नाम है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। जैसे यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि काई जो होता है वो आपके नाइट्रोजन को प्रोवाइड कराता है इस पार्टिकुलर जो जीव है और ये जो काई है वह इसको आवास भी देता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर इनके बीच में सिम्बायोटिक रिलेशन होता है। सी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि हिमा दास एक भारतीय डैश डैश है। तो हिमा दास के बारे में आप सभी ने पढ़ा होगा, जिन्हें हम लोग ढींग एक्सप्रेस के नाम से जानते हैं और ये हमारी एक स्प्रिंट रनर हैं, यानी कि एक धावक हैं। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, कुडनकुलम नाभिकीय विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो हमारे देश की ये सबसे बड़ी नाभिकीय विद्युत परियोजना है और ये आपको मिलेगी तमिलनाडु में। ध्यान रखिएगा, इसकी क्षमता है 2000 मेगावाट, ये भी आपको ध्यान रखना है। सबसे नवीनतम यही है और इसको हमने रूस के सहयोग से बनाया था, तो ऑप्शन ए होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि चित्रकला की पट्टचित्र शैली निम्नलिखित में से किस राज्य की सबसे पुरानी और लोकप्रिय कला है? तो पट्टचित्र शैली के बारे में ध्यान रखिएगा, ये आपके उड़ीसा की है, यानी कि ऑप्शन डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक महारत्न केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम है? तो इस समय देश में आपके 11 महारत्न कंपनियां हैं और इनमें से जो कोल इंडिया लिमिटेड है, जिसका हेडक्वार्टर आपको कोलकाता में मिलेगा, जिसके सीएमडी प्रमोद अग्रवाल हैं, वह एक महारत्न कंपनी है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि यदि किसी वस्तु का द्रव्यमान पृथ्वी की सतह पर 60 किलोग्राम है तो चंद्रमा की सतह पर उसका द्रव्यमान क्या होगा? अब कई लोग इसको गलत कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा, बात की गई है द्रव्यमान की, ना कि बात की गई है भार की। तो द्रव्यमान जो होता है, यानी कि जो मास होता है, वह आपके सभी जगह पर सेम होता है, वेट आपका बदलता है क्योंकि जी की वैल्यू बदलती है। तो अगर आपसे वेट की बात की जाती तो वह 10 किलोग्राम होता, लेकिन यहाँ पर बात की गई है मास की, तो ये आपका 60 केजी ही होगा, ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत में केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान की बात करें, ये आपको मिलेगा शिमला में। कहाँ पर है? शिमला में है, जो कि हिमाचल प्रदेश की राजधानी है। ए ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि लोकसभा में जो हमारे मेंबर होते हैं, इनकी अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो लोकसभा के सदस्यों की बात करें, इनकी अधिकतम संख्या पाँच सौ बावन हो सकती है। इस समय इनकी संख्या 545 है, ये भी आपको ध्यान रखना है। दो व्यक्ति ऐसे थे जिनको हमारे राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किया जाता था, आंग्ल भारतीय समुदाय के लोग थे, लेकिन 104वें संविधान संशोधन के द्वारा ये जो मनोनयन था इसको समाप्त कर दिया गया है। तो ध्यान रखिएगा, पाँच सौ बावन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किसने ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ प्लासी का युद्ध लड़ा था? तो आपको पता ही होगा, प्लासी के युद्ध में बंगाल को लीड किया था सिराजुद्दौला ने। किसने? सिराजुद्दौला ने इसको लीड किया था, तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। आपको ये ध्यान रखना है कि 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को ये युद्ध लड़ा गया था।
अंग्रेजों की सेना को लीड किया था रॉबर्ट क्लाइव ने। बंगाल की तरफ से सिराजुद्दौला थे जिनको मीर जाफर ने धोखा दिया था। तो ऑप्शन सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि साहित्य अकादमी का हेडक्वार्टर आपको कहां पर मिलेगा? तो साहित्य अकादमी की बात करें, हेडक्वार्टर आपको नई दिल्ली में मिल जाएगा। ऑप्शन बी होगा यहां पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी हमारी परियोजना उत्तराखंड में है? तो ये तो बहुत ही ज़्यादा आसान है, जो टिहरी हाइड्रो पावर कॉम्प्लेक्स है ये आपको मिलेगी उत्तराखंड में। तो ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगी करेक्ट। बाकी अगर हम लोग शरावती की बात करें तो ये कर्नाटक में है, शरावती नदी के ऊपर। कोयना की बात करें तो ये महाराष्ट्र में कोयना नदी के ऊपर है। चमेरा की बात करें तो ये हिमाचल प्रदेश में रावी पर है और टिहरी उत्तराखंड में आपको भागीरथी नदी पर मिलेगा। डी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी अदिश राशि है? देखिए स्केलर क्वांटिटी वह क्वांटिटी होती हैं जिनमें केवल आपके मैग्नीट्यूड होता है, इसमें डायरेक्शन नहीं होता है। तो द्रव्यमान की अगर हम बात करते हैं ये स्केलर है, बाकी वेग हो गया, संवेग हो गया, फोर्स हो गया, ये सारे हमारे वेक्टर क्वांटिटीज होते हैं। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि लाइकेन एक ऐसा जीव है जो कि डैश डैश की चेतावनी देता है। तो लाइकेन की बात करें, ये बताता है वायु प्रदूषण के बारे में। किसके बारे में? वायु प्रदूषण के बारे में बताता है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। ध्यान रखिएगा जो दो हमारे मेन पॉल्यूटेंट आपके लाइकेन के ग्रोथ को प्रभावित करते हैं, इसमें से तो एक होता है नाइट्रोजन और दूसरा होता है सल्फर डाइऑक्साइड। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो हमारा लिटमस पेपर होता है वह इसी लाइकेन से बनता है। तो ऑप्शन बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर सिस्टम में ऑक्सिलरी मेमोरी का हिस्सा नहीं है? देखिए ऑक्सिलरी मेमोरी कहें या फिर हम लोग सेकेंडरी मेमोरी कहें, दोनों का मतलब एक ही होता है। तो magnetic tape, floppy disk, CD ROM, ये सारे हमारे सेकेंडरी स्टोरेज हैं। लेकिन अगर हम लोग प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी की बात करें तो ये आपका सेकेंडरी मेमोरी नहीं है। तो इस प्रश्न के लिए ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत का पहला एटॉमिक पावर स्टेशन कब चालू किया गया था? तो पहला एटॉमिक पावर स्टेशन जिसका जो कि आपको महाराष्ट्र के तारापुर में देखने को मिलेगा, 1400 मेगावाट इसकी टोटल क्षमता है और 1961 में इसका निर्माण कार्य शुरू हुआ था, लेकिन इसने काम करना उन्नीस सौ उनहत्तर में शुरू किया था। तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है, एक आर्थिक परिदृश्य जहां कम वृद्धि और बढ़ती मुद्रास्फीति एक अजीब संयोजन उच्च बेरोजगारी की ओर ले जाता है। तो ऐसी स्थिति आपको इस समय हमारे देश में दिख रही होगी और ऐसी स्थिति आपको श्रीलंका में दिख, दिखी होगी। तो इसे कहा जाता है मुद्रा स्फीतिजनक मंदी, यानी कि स्टैगफ्लेशन इसका नाम होता है, जहां पर आपकी महंगाई बहुत बढ़ रही होती है लेकिन जो हमारी ग्रोथ है वह उसकी तुलना में कम होती है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि समान पदार्थ के अणुओं के बीच आकर्षण बल को क्या कहते हैं? तो समान पदार्थ अगर है तो इसके बीच में आकर्षण बल को सासंजक बल कहते हैं। अगर आपके जो पदार्थ हैं ये समान नहीं हैं तो इनके बीच का जो बल है उसे आसंजक बल कहते हैं। तो डी ऑप्शन, बी ऑप्शन यहाँ करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि किस सुल्तान ने कृषि की देखभाल के लिए एक अलग विभाग दीवान ए अमीर कोही की स्थापना की थी? तो इसका नाम है मोहम्मद बिन तुगलक। क्या नाम है? मोहम्मद बिन तुगलक इनका नाम है। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में आपने पढ़ा ही होगा, इसी को पागल सुल्तान भी कहा जाता है। ये आपके दिल्ली सल्तनत का एक राजा था और इसने ही अपनी राजधानी को दिल्ली से दौलताबाद भी ट्रांसफर किया था। तो डी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, कूलाम प्रति सेकंड डैश डैश के बराबर होता है। तो देखिए कूलाम प्रति सेकंड यानी कि क्यू बाई टी की बात हो रही है और ये बराबर होता है आपके बहने वाली धारा के। तो सिंपल सा मतलब है बहने वाली धारा की यूनिट एम्पियर होती है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा स्थान है जो कि गंगा नदी के तट पर स्थित नहीं है? तो फाफामऊ, वाराणसी, कानपुर, ये सारे स्थान आपको गंगा नदी के तट पर मिलेंगे। झारखंड की बात करें तो ये हजारीबाग में है, यहाँ से आपकी गंगा नदी नहीं जाती है। देखिए झारखंड का एक ही जिला है जहाँ से गंगा नदी आपकी बहती है। तो नीचे कमेंट में मुझे जरा ये बता दीजिए कि वह एकमात्र जिला कौन सा है झारखंड का जहाँ से आपकी गंगा नदी बहती है। तो ऑप्शन बी होगा यहाँ करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत में किसने 712 ईस्वी में आक्रमण किया था? तो इस मुस्लिम शासक का नाम है मोहम्मद बिन कासिम। क्या नाम है? मोहम्मद बिन कासिम इसका नाम है। भारत पर इससे पहला मुस्लिम आक्रमणकारी माना जाता है। तो ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा 712 एडी में इसने आक्रमण किया था और राजा भीम को इसने हराया था। अगला प्रश्न है कि पैगंबर मोहम्मद साहब ने कौन सी शताब्दी में इस्लाम धर्म की स्थापना की थी? तो इनके द्वारा 7वीं शताब्दी में इस्लाम धर्म की स्थापना की गई थी, जरूर ध्यान रखिएगा। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, ग्रेट बियर कहा जाने वाला जो हमारा तारामंडल है ये कितने चमकीले तारों से बना है? तो ग्रेट बियर की अगर हम लोग बात करें, इसमें आपको 7 तारे देखने को मिलेंगे और इसी को हम लोग सप्तऋषि भी कहते हैं। तो अगर आपने कभी भी ध्यान से आसमान की तरफ देखा होगा तो आपको एक ऐसा समूह दिखता है, ये देखिए ऐसा एक तारा यहाँ, एक यहाँ और एक यहाँ, तो ऐसा जो 7 ताराओं का समूह दिखाई देता है इसी को हम लोग सप्तऋषि कहते हैं या फिर इसी को ग्रेट बियर कहा जाता है। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन भारतीय जनसंघ के संस्थापक सदस्यों में से एक थे? तो नाम इनका आप सभी को पता होगा, नाम है श्यामा प्रसाद मुखर्जी। तो नेहरू जी की कैबिनेट से इन्होंने इस्तीफा दिया था, उसके बाद में इन्हीं के द्वारा भारतीय जनसंघ की स्थापना की गई थी, जो कि 6 अप्रैल 1980 को भारतीय जनता पार्टी बन जाता है। सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा।
अगला प्रश्न है, प्रथम ओलंपिक खेलों का आयोजन निम्न में से किस देश में किया गया था? तो पहला ओलंपिक खेल अठारह सौ छियानवे में हुआ था और इसका आयोजन हुआ था ग्रीस के एथेंस में। कहां पर? ग्रीस के एथेंस में हुआ था। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, यूरोपीय फुटबॉल क्लब सेल्टिक एफसी के लिए खेलने वाला भारतीय उपमहाद्वीप का पहला खिलाड़ी निम्नलिखित में से कौन था? तो सेल्टिक फुटबॉल क्लब के लिए इन्होंने खेला था और नाम इनका है मोहम्मद सलीम। क्या नाम है? मोहम्मद सलीम इनका नाम है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किसे क्षारीय मृदा धातु कहा जाता है? तो आपने जरूर पढ़ा होगा, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी। तो इसी में से जो हमारा मांगे में एम ए है उसका मतलब होता है मैग्नीशियम। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी, तो ये सारे हमारे क्षारीय मृदा धातु होते हैं। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, एक पुस्तक है जिसका नाम है the hitman the Rohit Sharma story. तो किसने लिखा है इसको? तो इसको लिखा है जी कृष्णन साहब ने। किसने? जी कृष्णन ने। तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि घूमर डैश डैश राज्य की एक लोक नृत्य शैली है। तो घूमर की बात करें, ये आपको देखने को मिल जाएगा कई सारे मूवी वगैरह में, और ये हमारे राजस्थान से जुड़ा हुआ है। किससे है? राजस्थान से है। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि ऐसी अर्थव्यवस्था को डैश डैश अर्थव्यवस्था के रूप में जाना जाता है जिसमें निजी क्षेत्र और सरकार दोनों शामिल होते हैं। तो ऐसी इकोनॉमी आपको हमारे देश में मिलेगी और इसे कहा जाता है मिक्स्ड इकोनॉमी। क्या नाम है? मिक्स्ड इकोनॉमी। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, बयालीसवें संशोधन द्वारा भारत के संविधान में नागरिकों के मौलिक कर्तव्य किस वर्ष जोड़े गए थे? तो ये जो मौलिक कर्तव्य हैं इनको 1976 में जोड़ा गया था। ध्यान रखिएगा, इनकी टोटल संख्या उस समय 10 थी, लेकिन जब छियासीवां संविधान संशोधन 2002 में होता है तो उसके बाद में यहाँ पर एक मौलिक कर्तव्य और जोड़ा जाता है। स्वर्ण सिंह कमेटी ने इसको रिकमेंड किया था और ये आपको संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए में देखने को मिल जाएगा। अगला प्रश्न है, पोलियो का टीका निम्न में से किसने विकसित किया था? तो पोलियो की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका टीका विकसित किया था जोनास साल्क ने। किसने किया था? जोनास साल्क ने किया था। तो ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्स गैस का दूसरा नाम क्या है? तो मार्स गैस की बात करें, इसी को हम लोग कहते हैं मीथेन गैस। फार्मूला क्या होता है? तो सी एच फोर इसका फार्मूला होता है। मार्स गैस की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये आपको दलदली भूमि में देखने को मिल जाएगी। जो आपके गाय के गोबर वगैरह होते हैं वहां से भी आपको ये गैस मिलेगी। इसके अलावा धान के खेत से भी आपको ये गैस मिल जाएगी। कई सारे इसके नाम भी हैं, जैसे कि मार्स गैस हो गया, मीथेन हो गया, स्वाम्प गैस हो गया, बोग गैस हो गया। तो ये सारे नाम ध्यान रखिएगा। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, स्वामी विवेकानंद जी ने किस वर्ष में शिकागो विश्व धर्म सम्मेलन में वेदांतिक दर्शन की सर्वोच्चता का उल्लेख किया था? तो ये जो इनका भाषण है ये दिया गया था अठारह सौ तिरानवे में। बहुत ही शानदार, थोड़े समय का इनका भाषण था, लेकिन इसने काफ़ी ज़्यादा प्रभाव डाला था। अठारह सौ तिरानवे वो साल है, तो डी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि किसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय को स्थापित किया था और नालंदा पुनः विश्वविद्यालय को पुनर्जीवित किया? तो नाम इनका धर्मपाल है। क्या नाम है? धर्मपाल है। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि चिंकारा मध्य प्रदेश राज्य में लोकप्रिय एक संगीत वाद्य यंत्र है, तो बताइए किस प्रकार का ये वाद्य यंत्र है? तो अगर हम चिंकारा की बात करते हैं तो ये होता है तारीय यानी कि स्ट्रिंग। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अब जो लोग गांव वगैरह के होंगे, खास तौर पे यूपी और बिहार के, उन्होंने देखा होगा जोगी को। सुबह के टाइम आपको ये गांव वगैरह में चलते हुए दिख जाएंगे, तो उनके पास में जो यंत्र होता है जो वो बजाते हैं, जिसे हम लोग सारंगी वगैरह भी कहते हैं, तो यही होता है चिंकारा। तो आप देख सकते हैं कुछ तो आपके बहुत ही शानदार बजाते हैं, तो इसी को कहा जाता है चिंकारा। डी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, एसआई उपसर्गों के संदर्भ में ten to power minus fifteen को क्या कहा जाता है? तो ten to power minus fifteen की बात करें, इसको कहा जाता है फेमटो। क्या नाम है? फेमटो इसका नाम है। तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अब यहाँ पर मैंने सारी यूनिट लिख दी है। अगर टेन के पावर फिफ्टीन होता है तो इसे पेटा कहा जाता है, लेकिन टेन के पावर माइनस फिफ्टीन होता है तो इसे कहा जाता है फेमटो। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 2011 की जो हमारी जनगणना हुई है, इसके अनुसार दूसरी सबसे अधिक आबादी वाला राज्य कौन है? तो सबसे ज़्यादा आबादी उत्तर प्रदेश में मिलेगी और दूसरे नंबर पर है महाराष्ट्र। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, कौन सा हमारा ऐसा यंत्र है जिसका उपयोग किसी व्यक्ति की आंखों के अंदर दबाव को मापने में किया जाता है? तो ये जो यंत्र है इसका नाम होता है टोनोमीटर। क्या नाम है? टोनोमीटर इसका नाम है। तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। बाकी ओडोमीटर की बात करें तो इसमें आप लोग गाड़ी की टोटल डिस्टेंस वगैरह को देख सकते हैं। विस्कोमीटर की बात करें तो इससे हम लोग विस्कोसिटी को मेजर करते हैं, और अगर हम लोग मैक मीटर की बात करते हैं तो इससे आप लोग यहाँ पर प्रेशर डिफरेंस को मेजर कर सकते हैं। तो ध्यान रखेंगे डी ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के निम्न राज्यों में से किसमें बसे हुए गांवों की अधिकतम संख्या है? यानी कि जहां पर आपकी आबादी निवास नहीं करती है तो ऐसे गांव ज़्यादा आपको मिलेंगे बिहार में। कहां पर है? बिहार में है। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। तो देख सकते हैं बिहार में ऐसे गांव सबसे ज़्यादा हैं, दूसरे नंबर पर केरल है और तीसरे पे है उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा पशु मेला हिमाचल प्रदेश राज्य में लगता है? तो ये जो पशु मेला है इसका नाम है नवलारी। क्या नाम है? नलवारी मेला इसका नाम है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा जिंक कार्बोनेट और जलीय जिंक सिलिकेट के प्राकृतिक अधिमिश्रण खनिज का सामान्य नाम है। तो ये जो हमारा खनिज होता है इसका नाम है कैलामाइन। क्या नाम है? कैलामाइन नाम है। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल के दौरान गयासुद्दीन तुगलक डैश डैश का गवर्नर था। तो अलाउद्दीन खिलजी का जब दिल्ली में शासन था तो उस समय गयासुद्दीन तुगलक पंजाब का आपके गवर्नर था। तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत में जो स्किल इंडिया मिशन है ये फ्लैगशिप योजना कब शुरू की गई थी? तो ये जो योजना है 2015 में पीएम मोदी ने शुरू किया था। ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है, युवा मामलों और खेल मंत्रालय के द्वारा किस वर्ष टारगेट ओलंपिक पोडियम योजना शुरू की गई थी जिसका नाम टॉप्स है? तो इसके अंतर्गत जो हमारा ओलंपिक खेल है उसके लिए खिलाड़ियों को ट्रेन किया जाता है और ये शुरू हुई थी 2014 में। और अभी आपने करंट में पढ़ा भी होगा कि अभी 10 नए एथलीटों को भी इसमें शामिल किया गया है। तो बी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, poverty and un British rule in India नाम की जो पुस्तक है इसके राइटर कौन है? तो इस पुस्तक को लिखा है दादा भाई नौरोजी ने। ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सपनों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहा जाता है? सपनों की बात हो रही है और इसके वैज्ञानिक अध्ययन को कहा जाता है ओनिरोलॉजी। क्या नाम है? ओनिरोलॉजी इसका नाम है। तो ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। बाकी अगर हम लोग मॉर्फोलॉजी की बात करते हैं तो ये किसी भी ऑर्गेनिज्म और उसके जो स्पेसिफिक स्ट्रक्चर होते हैं उसको मेजर करता है, यानी कि उसके अध्ययन को कहा जाता है। कैलोलॉजी की अगर हम लोग बात करते हैं तो जो आपके चेहरे की सुंदरता होती है उसके अध्ययन को कैलोलॉजी कहा जाता है। और अगर हम लोग इंटोमोलॉजी की बात करते हैं तो कीड़े मकोड़ों के अध्ययन को यहाँ पर कहा जाता है इंटोमोलॉजी। तो ध्यान रखिएगा सारे, ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि लद्दाख में जो हिमीस त्यौहार होता है तिब्बती चंद्रमा के दसवें दिन को मनाया जाता है, तो बताइए ये त्यौहार किस देवता को समर्पित है? तो त्यौहार की अगर हम लोग बात करें, बौद्ध धर्म के हमारे जो भगवान पद्मसंभव हैं उनको ये त्यौहार डेडिकेटेड है। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि नहर का वह चैनल जहां पानी का बहाव गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव से होता है इसे आप लोग क्या कहेंगे? तो नहर का हमारा वह भाग जहां पर पानी का बहाव गुरुत्वाकर्षण के कारण होता है इसे कहा जाता है फ्लो चैनल। क्या कहा जाता है? फ्लो चैनल कहा जाता है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार संसद को संविधान में संशोधन करने का अधिकार है? तो ये आर्टिकल है 368।
कौन सा है? तीन सौ अड़सठ नाम का यह अनुच्छेद है। ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। आपको यह भी ध्यान रखना है कि संविधान में संशोधन करने का अधिकार सिर्फ संसद के पास में है और ये प्रावधान हमने दक्षिण अफ्रीका से लिया है। अगला प्रश्न है, काकोरी संयंत्र मामला निम्न में से किस वर्ष हुआ था? तो काकोरी संयंत्र, जिसका नाम पिछले साल उत्तर प्रदेश की सरकार ने काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया है। काकोरी नाम का जो स्थान है ये आपको उत्तर प्रदेश के लखनऊ शहर में देखने को मिल जाएगा और ये हुआ था 1925 में 9 अगस्त के दिन। कब हुआ था? 9 अगस्त के दिन हुआ था। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, अकबर नामा नाम की जो पुस्तक है इसके राइटर कौन है? तो इसको लिखा है फैजी ने। किसने? अबुल फैजी के द्वारा लिखी गई ये पुस्तक है। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, paradoxical prime minister Narendra Modi and his India, ये जो आपकी पुस्तक है इसको किसने लिखा है? तो इस पुस्तक के राइटर हैं मशहूर लेखक शशि थरूर। कौन है? शशि थरूर साहब हैं। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि माध्यम के अणुओं को जब कंपन ऊर्जा के स्तर से उत्तेजित किया जाता है तो इनके द्वारा प्रकाश का होता है प्रकीर्णन, तो ये आपके किस परिघटना के परिणाम स्वरूप होता है? तो इसी परिघटना को कहा जाता है रमन प्रभाव, जिसे हमारे सीवी रमन साहब ने 28 फरवरी 1928 को खोजा था और इसी के लिए 1930 में इनको नोबेल पुरस्कार मिला था। तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, इलाहाबाद में समुद्रगुप्त की जो प्रशस्ति है इसको किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये हमारे समुद्रगुप्त के कवि थे जिनका नाम है हरिसेना। क्या नाम है? हरिसेना नाम है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन से शहर 2019 में यूनेस्को के क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क का हिस्सा बने थे? ध्यान रखिएगा, पिछले साल यानी कि 2021 में श्रीनगर शहर इसमें शामिल हुआ है। और 2019 की बात करें तो पाक कला के लिए हैदराबाद और फिल्म के लिए आपका मुंबई शहर शामिल हुआ था। तो ऑप्शन डी मुंबई और हैदराबाद हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, प्रवासियों के द्वारा अपने मूल स्थान पर प्रेषित समस्त मौद्रिक अंतरण अथवा वस्तुओं को क्या कहा जाता है? अब इस प्रश्न को ऐसे समझिए कि मान लीजिए आप लोग तैयारी कर रहे हैं, बहुत सारे लोग होंगे जिनको नौकरी वगैरह हो सकता है ना मिले गवर्नमेंट वाली, तो उसमें से कुछ लोग सऊदी अरब चले जाएंगे या किसी अन्य देश में चले जाएंगे कमाने के लिए, और वहाँ पर कमा के जो पैसा आप अपने देश में अपने घर वालों को भेजेंगे उसी को कहा जाता है विप्रेषण या इसी को कहते हैं रेमिटेंस। तो वैसे भी दुनिया में रेमिटेंस के मामले में हमारा पहला स्थान है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो डी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, टेरेस खेती निम्न में से किस प्रकार की भूमि पर की जाती है? तो टेरेस खेती की अगर हम लोग बात करते हैं ये आपको पर्वतीय रीजन में देखने को मिलेगी। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि भारत का जो पहला रॉकेट है निम्न में से किस वर्ष को लॉन्च किया गया था? तो इसका नाम था साउंड, ये पहला साउंडिंग रॉकेट था, यानी कि टेस्ट पर्पज से लॉन्च किया गया था। नाइक अपाचे इसका नाम था और इसे हमने लॉन्च किया था उन्नीस में। कब लॉन्च किया था? उन्नीस में। डी ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी गैस प्राकृतिक रूप से फास्फोरस युक्त कार्बनिक पदार्थों के अवायवीय क्षय के जरिए निर्मित होती है? तो इसका नाम होता है पी एच थ्री। क्या नाम है? पी एच थ्री नाम है, फास्फीन इसे कहते हैं। तो सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा भारत और विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है? तो ये आपको मणिपुर के लोकटक झील में देखने को मिलेगा और नाम है इसका कीबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान। तो यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, ये आपके SSC सीजीएल में पूछा गया था पिछले साल कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह उल्लेख है कि विधि के प्राधिकार के अलावा कोई भी कर लगाया या वसूला नहीं जाएगा। तो ये जो प्रावधान है ये आपको अनुच्छेद दो सौ पैंसठ में देखने को मिलेगा। ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है, आवर्त नियम जैसा कि आज हम सभी लोग देखते हैं, इसके विकास का श्रेय किसे दिया जाता है? तो आपके दिमित्री मेंडलीफ, जिनके द्वारा पहली बार आवर्त सारणी के निर्माण का प्रयास किया गया था, उन्हीं को यहाँ पर इसका श्रेय दिया जाता है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न आपके सामने है कि सुभाष चंद्र बोस की जयंती को पराक्रम दिवस के रूप में कब मनाया जाता है? तो ये जो जयंती है वो आपके तेईस जनवरी को होता है। अट्ठारह सौ सत्तानवे में उड़ीसा के कटक में हमारे बोस साहब का जन्म जन्म हुआ था। तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत में जो बचत खाते होते हैं उस पर जो ब्याज दर है वो किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? तो ये जो ब्याज दर है वो आरबीआई निर्धारित नहीं करता है, जरूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि आपने देखा होगा अलग-अलग बैंक में आपको सेविंग अकाउंट पर अलग-अलग इंटरेस्ट रेट मिलता है, यानी कि जो आपके संबंधित बैंक होते हैं उन्हीं के द्वारा ये निर्धारित किया जाता है। तो डी ऑप्शन होगा करेक्ट। आखिरी प्रश्न है कि मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? तो ये तो सभी को ही पता होगा, फीमूर आपके मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी है जो कि आपको जांघ में देखने को मिलेगी। और मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है जिसका नाम स्टेपीज है, वह आपको कान में देखने को मिल जाएगी। तो इस प्रकार से हमने दूसरे सेट में भी 100 प्रश्नों को डिस्कस किया है। पूरा वीडियो आप लोग ध्यान से जरूर देखा करिए और अगर आपने यहाँ तक वीडियो को देखा है तो कमेंट में लिखिएगा yes I can do it. Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।